दोस्तो आम तोर पर कभी न कभी आपने जिन्दगे में पुल तो पार किये ही होंगे दुनिया में कई ऐसे पुल है जहां सफर करना खतरे से खाली नहीं है आज हम आपको ऐसे ही खतरना पुल के बारे में बताएंगे जिन में से कुछ पाड़ों के उपर हैं तो कुछ समुदर के उपर एडवेंचर के सोपिंग लोग ऐसी दम्या पर जाना पसंद करते हैं तो चलिए जानते हैं कुछ ऐसे खतरना कुलों के बारे में दोस्तों वीडियो सुरू करने से पहले चैनल को सबस्क्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को दबाएं ताकि आने वाली हर वीडियो के अपडेट आपको मिलती रहें ग्लास बोटो मेड ब्रीज चीन में बने इस ब्रीज की उचाई और लंबाई दुनिया में सबसे अधिक है यह पुल 1230 फित उचा और 984 फित लंबा है यह पुल काच का बना है यह ट्रांसपेरेट फुटपाद दुनिया में सबसे बड़ा है और इस पर चलना खतरे से खाली नहीं यह ब्रीज एकवर्ट में अधिक्तम 2000 लोकों का वजन उठा सकता है टिटलिस क्लिफ वाफ यह पुल सुटजर लैंड में बना है यह समुदर तल से करीब 10,000 फुट की उचाई पर बना है दो पाडियों को आपस में जोडने वाला यह ब्रीज यूरो फसल से उचाप फुल है इसकी लंबाई 320 फुट और चोड़ाई 3 फुट है गलास सस्फेंशन ब्रीज चीन में बने इस ब्रेव मैन फुल को दुनिया का सबसे खतरना फुल कहाँ जाता है इसकी लंबाई 430 मीटर और उचाई 300 मीटर है कारिक एरेडे ब्रीज नॉर्प आरलेंड में बना यह ब्रीज रेश्यो से बना है और जमीन से लगब सो फुटी उच्चाई पर है दो पाड़ों को आपस में जोडने वाले इस ब्रीज पर चलना खतरे से खाली नहीं है कपिलानो सस्फेंशन ब्रीज कनाना में बने इस फुलकन निर्मान 1889 सी में हुआ था और इसे नदी को पार करने के लिए बना गया था इसकी पुचाई 230 फुट है और लंबा 460 फुट है